So, आज की ये जो वीडियो रहने वाली है, most demanded वीडियो रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग 10 गारियों के बारे में बात करेंगे, और वो जो 10 गारियां होगी, वो upcoming Hyundai and Kia Motors के तरफ से आने वाले गारिया होने वाली है, तो बहुत जादा interesting वीडियो रहने वा अगर आप लोग प्लैन कर रहे हैं, इन दोनों कमपनियों में से कोई भी एक कमपनी के उपर जाने के लिए, वो कौन सी गाडिया है, क्या-क्या specification है, किस price range के अंदर आएगी, और मतलब क्या-क्या engines रहने वाले हैं उसके अंदर, वो सारी चीज़े आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग क्लियर करने वाले हैं, तो बिना देरी शुरुवात करते हैं, सबसे पहले हम लोग Hyundai Motor से स्टार्टिक करते हैं, यहां पे, तो पहले नमबर पर जो गाड़ी आ रही है, वो आ रही है, अलकजार का फेसलिप्ट, अब देखिए, अलकजार भी जो है वो ही है, आप लोग को यह गारी भी देखने को मिलेगी, इसको भी बहुत जादा major upgrades किये जाएंगे, यहां पे, जिसमें आप लोग को सामने से देखते हो, तो connected LED DRLS आप लोग को मिल जाएंगे, और साथ ही में पीछे connected tail lights भी आप लोग को मिलने वाले हैं, जो कि देखने में काफे 7-seater में जाना चाहते हैं, आप लोग के बास option, अब 7-seater में जाना चाहते हैं, तो अलकजार आने ही वाली है, वेट करना चाहते हो, तो इसका भी कर सकते है, यहां पे आपको interior में जो एक must प्यारा सा dashboard का layout मिल जाएगा, जो कि आप लोग को काफी ददा premium feel होने वाला है, एक main बात आ जाती है, इसमें आप लोग को क्या engines रहने वाले है, देखिए इसमें दो engines आप लोग को दिये जाएंगे, एक 1.5 लिटर का naturally aspirated petrol engine होगा, और दूसरा होगा 1.5 लिटर का ही diesel engine आप लोग को इसके अंदर दिया जाने वाला है, प्राइसिंग जो है अभी expect नहीं किया बात करते हैं, यहां पर आती है, इनकी extra EV, अब देखिए, EV का market जो है ना बहुत जादा तगड़ा है, तरीके से growth में चला हुआ है, यहां पर Hyundai motors भी अब EV को बढ़ावा देने के लिए ready हो चुका है, जहां पर यह लोग जो launch करने वाले, वो extra EV पर launch करने वाले, इसमें आप आपको क्या क्या चीजे मिलेगी, उसके बारे में थोड़ा बहुत हम लोग बात कर लेते हैं, देखिए, जो battery pack आप लोग को इसमें दिया जाएगा वो 40 kWh का होगा, ठीक है, अब 40 kWh का आप लोग को कितना range क्लेम करेगा, इसमें 2 range है, जैसे Tata आप लोग को देती, यह 2 range, एक mid होता है, एक long range होता है, इसमें भी आप लोग को mid range और long range है, जिसमें आप लोग को mid range जो होने वाली है, वो आपको 300 km की range प्रोवाइड कर देगा, और जो long range होगा, वो 350 plus km की range आप लोग को जो ना क्लेम करेगा, और यह कहीं ना कहीं expected है, अभी किसी तरीके से confirmation नहीं है बट यह आप लोग को news जो है, वो आप लोग को मैंने बता दिया, इसमें आप लोग को safety को देखते हुए, extra वैसे भी काफी जदा आप लोग को safety feature प्रोवाइड करा देता है, जैसे six airbags आप लोग को इसमें दिये जाएंगे, three point seat belt भी आप लोग को इसके अंदर दिया जाए जो की मतलब more than sufficient bowl ही सकते है, इसको हम लोग, ठीक है, CNG भी आप लोग को इसमें offer किया जाता है, अब वहीं पर आप इसकी EVV आने वाली है, मार्केट में, और dashcam जैसा feature भी आप लोग को इसके अंदर दिया जाएगा, तो यह गाड़ी में थोड़ा सा delay हो सकता है, इनका जो ह एक काफी जादा premium SUV रहने वाली है, देखिए, इनके यह जो SUV का segment है, काफी जादा premium होता है, यह आपको 7-seater के layout में इस गारी को launch किया जाएगा, और इसकी pricing जो होगी, वो Fortuner के ही तरफ जो है आमार को खींचे लेके जाती है, जैसे की 35 से लेके 40 लाग रुपे की इसकी एक के अंदर क्या आप लोग को engine option मिलेगा, यहाँ पे आपको 2.2 लिटर का turbo diesel engine दिया जा सकता है, जो कि 194 BHP के power generate करके देगा, साथी में manual CVT और DCT और आपको लोग को automatic option भी आप लोग को इसकी अंदर दिया जाएगा, देखिए, इंटीर में थोड़ी हम अगर अंदर जाकते है इसके तो इंटीर आप लोग को काफी ज़्यादा premium यहाँ पे offer किया जाएगा, जैसे कि आप लोग को spacious होगा, अंदर का cabin, जिसमें आप लोग को comfortably आप लोग कहीं भी जा सकते हो इसमें, और साथ इसमें आप लोग को सारे जो features होंगे, वो up to date रहने वाले हैं, तो Hyundai Motors जो है Indian Market को बहुत अच्छे तरीके से समझता है कि यहाँ पे customer को क्या चाहिए, उसी हिसाफ से जो है यहाँ पे गाड़ियां उतारी जाती है, अब देखते है Hyundai Motors क्या करता है अपने पहली सेड के साथ, चलिए इस दुसरी गाड़ी के बारे में बात करते है हम लोग इनके, तो यह यहाँ पे आ रही है Stargazer, यह भी एक seven-seater layout में होने वाली है, एक काफी ज़्यादा premium भी आप लोग इसको बोल सकते हैं, यह बहुत ज़्यादा तगड़ी-गाड़ी होने वाली है, इनकी seven seat में, जैसे कि इसके अंदर अगर आप लोग जांकते हो ठीक से, तो काफी ज़्य ज़्यादा बड़ा cabin मिलेगा, काफी ज़्यादा spacious है अंदर से देखने में गाड़ी, और साथ ही में काफी ज़्यादा comfortable भी आप लोग को ride provide करवाने वाली है, इसकी जो कीमत रहेगी यह मार्किट के अंदर यह आप लोग को 11 से लेके 15 लाख रुपय के बीच में इसको यह पसंद भी आ रहा है, और किसी किसी को नहीं भी आ सकता है, देखिए, सामने से देखते हो तो connected ideally DRL सा आप लोग को दिये जाएंगे इसमें, और साथ ही में connected tail lights भी आप लोग को दिया जाएगा, एक Adas का favorite feature भी मिलेगा, 360 degree camera भी होगा, एक 1.5 liter का naturally aspirated petrol engine आप लोग को इसमें दिया जा सकता है, तो 1.5 liter का naturally aspirated petrol engine इस गाड़ी के लिए मतलब आप लोग का क्या लगता है, कि मतलब अगर ये engine आया तो मतलब सही रहेगा फिर या नहीं, comment box में आप लोग मुझे बता सकते हैं, ये engine आपको 130 BXP की power generate करेगा, और manual automatic dono gearbox के साथ ये आप लोग को offer किया जैने वाली है, वो है Santa Fe, इस गाड़ी को मतलब दो तरीके से launch किया जाएगा, मतलब दो variants में, जैसे एक 5-seater में होगी, एक 7-seater में भी होने हो सकती है, अगर देखिए, अगर ये 5-seater में आती है, तो इसकी प्रैसिंग रखी जाएगी, वो कही ना कहीं, ठारा से लेके 20 ल लग रहे हैं, तो अगर सामने की बात करते हैं, तो एक unit light setup मिल जाता है, आप लोग को H-shape में काफे जदा प्यारे लग रहे हैं देखने में भी, और इसमें आपको 2.0 रगा naturally aspirated petrol engine आप लोग को दिया जाएगा, अब देखिए, वही बात यहां पे आ जाती है, इतनी हाल हाली में इसमें आपको 6-speed और manual CVT और ECVT gearbox के साथ आप लोग को यह पेर रहेगा, चलिए, अब यहां पर इसके जो फीचर से सारे up-to-dated होने वाले हैं, और साथ ही में इसमें ventilated seats भी होंगे, 10.25 इंचिस का infotainment system होगा इसके अंदर, और साथ ही में आप लोग को इसके प्रिगरी camera वगेरा, एडास का safety feature भी आप लोग को दिया जा सकता है, इस गाड़ी का जो launch date रहेगा, वो मही के महीने में आप लोग को देखने को मिलेगी, अब यहां पे हम शुडू कर लेते है, Kia Motors के तरफ से आने वाली वो पांच गाड़िया कौन सी है, जो अभी launch होने क को त्यार होने वाली है, 2024 वे, चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, यहां पर इनकी Kia Telluride आने वाली है, यह भी बहुत जादा तगड़ा सेग्मेंट होने वाला है, SUV में इस गाड़ी का competition में काफ़ जादा तगड़ा रहेगा, अगर जल्दी launch हो जाती है, यह भी premium segment में आने वाली एक 7-seater गारी है, जिसके looks and design काफ़ी जादा attractive है, देखने में काफ़ी जादा muscular लग रही है गारी, और साथ ही में अगर सामने से देखते हम, तो यहां पे एक new Kia का grill आप लोग को इसमें मिल जाएगा, एक नया headlight setup आप लोग को मिल जाएगा, फुल LED के साथ अगर इसके engine के बारे में आप लोग को में बताता हूँ, तो यहां पे आपको एक 3.8 लिटर का petrol engine आप लोग को मिल जाता है, 3.8 लिटर का अभी इसमें turbo होगा या फिर नहीं होगा, नेचरल ही होगा, जो भी है, वो सब कुछ हम लोग किसी next वीडियो में बात करेंगे, फि रिपल जोन AC क्लाइमेट कंट्रोल होगा, 360 डिगरी कैमरा होगा, एडास का बहतरिन सेफटी फीचर भी आप लोग को इसके अंदर दिया जा सकता है, कीमत इस गाड़ी की जो है न कहीं न कहीं आपको जो है expensive होगी, यह भी आपको जो है तीस से लेके 35 लाख रुपे के किया गया था, जहां पर हमने क्या क्या चीज़े देखी थी, एक नया design language आप लोग को इसमें मिलने वाला है, और साथी में एक L-shape का DRL आप लोग को मिल जाएगा, एक panoramic sunroof आप लोग को बड़ा सा मिल जाएगा, साथी में इसमें जो battery pack मिलेगा, आप लोग को 75 kWh की battery आ आप लोग को claim करेगा, देखिए इसमें आप लोग को front में जो होंगे, वो heated और ventilator seats सा आप लोग को offer किये जा रहे, काफी दा सही बात है, एक big screen होगा इसमें, 360 degree camera भी mount होगा इसमें, और साथी में ये गाड़ी का जो launch date रहेगा, वो हो सकता है, March के last में, या फिर April के जाने वाली है, जिसकी जो design है, वो काफी जदा different लग रहा है, अगर देखते हो आप लोग, ठीक है, एक unique type का आप लोग को design मिल जाएगा, इसके highlight में भी, इस गाड़ी की जो कीमत होगी, वो 18 से लेके 24 लाक रुपे के बीच में हो सकता है, अगर इसके engine के बारे में बात कर और dual zone AC climate control हो का automatic में, और साथी में ventilated seats होंगे, six airbags दिये जाएंगे safety के लिए, और इस गाड़ी का जो launch date रहेगा, वो June के महिने में आप लोग को देखने को मिल जाएगी, चलिए और एक गाड़ी के बारे में बात करते हैं, इनकी तो यहाँ पे आने वाली है मोहावे, इस म वीडियोज होती है, वो actual में पहले बन रही होती है, तो दीरे-दीरे-दीरे करके जो है वो वीडियोज आने में थोड़ा सा लेट हो जाता है, तो चलिए फिलाल इसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं, यह भी एक seven-seater में आने वाली premium SUV रहेगी, जिसके looks and design जो काफी ज़्यदा सही लग रहा है देखने में भी, इसका जो कीमत होगा वो 20 से लेके 27 लाख रुपे के बीच में हो सकता है, और साथ ही में 2.2 लिटर का diesel engine आप लोग को इसके अंदर दिया जाएगा, जो की 8-speed automatic और DCT gearbox के साथ यह आप लोग को pair होगा, सारे जो features होगे वो up-to-date रहने वाले है, एक नया premium interior आप लोग को introduce किया जाएगा इसके अंदर, इस गाड़ी का launch जेंट होगा, अप्रेल के महिने में, चलिए लास्ट गाड़ी के बारे में हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पे इनकी आ रही है, कार्निवाल का new generation, अब देखे कार्निवाल भी जो ह आप लोग को मिलने वाला नहीं है, यह फिर से वैसे ही expensive आप लोग को मिलेगी, बट हाँ, इसकी जो changes है उसके बार में बताते हैं, तो काफी दा premium looks के साथ आएगी, काफी major changes किये जाएंगे, फ्रंट में आप लोग को LED light का setup मिलेगा, नया, और इसकी जो pricing होगी, वो 30 से 35 ल लिस्ट तो काफी जादा लंबी है, बट यह इस चीज को price को justify करता है या नहीं करता है, वो हम किसी दुसरे ही वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो इस गारी का जो launch date रहेगा, वो April के महिने में होने वाला है, तो देखिए overall यह थी वो 10 गारिया जो की Hyundai और Kia Motors के तरफ से आने वाली थी, अब जो है ना आप लोग बताना कि आप लोग को कौन सी गारी पसंद आ गई, और next वीडियो आप लोग को किस टॉपिक पे चाहिए, I mean मतलब किस गारी पे चाहिए आप लोग को dedicated वीडियो, उस गारी का कमेंटर में आप लोग मुझे नाम बता सकते है, फि मैं मिलूँगा आप लोग का ऐसी किस इंटेस्टिंग वीडियो के अंदर आप लोग रखना अपना ध्यान, वीडियो देखने के लिए आप लोग का दिल से धन्यवाद, आप लोग का दिन शूब रहे, जैहिंद!